दुनिया के दरोगा अमेरिका को धर्ती पर पैसा कमाने की गुंजाईश अब कम नज़रा रही है इसलिए अब अमेरिका अब तक के सबसे बड़े प्लान पर काम कर रहा है ऐसा प्लान जिससे अमेरिका के हाथ इतना बड़ा खजाना लग सकता है जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते यह खजाना है दस हजार कॉड्रोलियन डॉलर जितना बड़ा अब सवाल यह है कि अमेरिका इस खजाने की खोज आखिर कहां कर रहा है चुलने बताते हैं आपको पूरी कहानी इस वीडियो में नमश्कार आप देख रहे विस्तक और मैं हुश रहा थाकुर तो अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा अपने साइक मिशन पर काम कर रही है इस मिशन के तहट नासा अंतरिक्ष में गोल्ड, आइरन, निकल और प्रेशिस जेम स्टोन्स की तलाश करेगी इसके लिए नासा धरती से अरबो किलोमेटर दूर एक एस्टोइट को टारगेट कर रही है लेकिन ऐसा करने से क्या होगा ये भी बताते हैं तो नासा का मिशन सोला साइक के लिए उड़ रहा है सोला साइक धरती से 3.5 अरब दूर है और ये मंगल और ब्रहस्पती यानि जुपिटर के बीच में है अब ये सोला साइक कोई एरा गेरा एस्टोइड नहीं है ये मेटल रिच एस्टोइड है यानि इस पर गोल्ड, डाइमंड, महंगयो और दुरलव रतनों समेथ तमाम खनीजों का अथाह भंडार है ये इतनी बड़ी रकम है जोसे दुनिया का हर एक शौकस और अपत्ती हो सकता है नासा के एर्मिनिस्ट्रेटर बिल नेलसन ने खुद कहा पाकि उन्हें उमीद है कि उन्हें इस एस्ट्रोइड पर डाइमंड और रूबीज मिलने की हारा कि अभी दुनिया के पास ऐसी कोई टेक्नलोजी नहीं है कि इन हीरे, रतन और जवाहरातों को किसी एस्ट्रोइड से निकाल कर धर्दी पर लाया जा सके लेकिन अगर ऐसा करना सफल हो पाए तो पूरी दुनिया में महेंगे रतनों, गोल्ज वगेरा की इफरात हो जाएगी सोचे न, इन महेंगी धातों की कीमते कितनी नीचे आ जाएंगी और हर कोई इन्हें खरीदने की हैसियत में होगा इस पूरे मिशन में इलॉन मस्क भी शामिल है, यानि नासा और मस्क की कमपनी, स्पेस एक्स मिलकर इस मिशन को शुरू कर रहे है आप जानकर भी हरान रह जाएंगी कि 2023 में रॉकेट अपने मिशन पर निकलेगा और ये जुलाई 2029 में एस्ट्रॉइट पर पहुंचेगा और क्या बता, दुनिया को रईस होने का मौका भी मिल जाए और इस धर्ती पर हर कोई अरपत्ती हो जाए आपको मारे जानकर कैसे लगी? कॉमेंट के जरू बताएं, विज़े को लाइक और शेयर करना ना पुले साथ ही जो हमारे नई ग्यूर्स है, वो भी जानकर सब्स्राइक पहना ना पूले